Guys, welcome to my channel GURSEHAJ Coaching Classes. I hope guys well. Guys, आज की वीडियो में हम बात करते हैं आपके एक मोस्ट इंपॉर्टेंट डाउट्स के रिगार्डिंग। बहुत सारे बच्चे को ये क्वेश्चंस आ रहा था कि मैम जो IGNOU की assignments बनती है या फिर प्रोजेक्ट वर्क बनता है उसमें जो राइटिंग वर्क होता है या जो राइटिंग होती है जो हम लिखते हैं वो सेम होनी चाहिए। Assignment की भी सेम होनी चाहिए, प्रोजेक्ट वर्क की भी सेम होनी चाहिए, जो आप एग्जाम दोगे उसके साथ मैच करनी चाहिए। क्योंकि सभी बच्चे यही पूछते हैं जब भी किसी को हार्ड कॉपी ऑर्डर करना होता है या फिर किसी के पास टाइम नहीं होता, वो हार्ड कॉपी लेना चाहता है ताकि हम अपना प्रोजेक्ट टाइम से सबमिट करवा दें, बट उसका मन में यही डाउट आता है कि मैम जो राइटिंग का इशू होगा वो आप कैसे सॉल्व करोगे। तो बहुत सारे बच्चे की इंक्वायरीज है, तो आज की इस वीडियो में यही डाउट हम आपका क्लियर करेंगे कि राइटिंग का आपका क्या इशू होता है, Uh, क्यों ये ऐसा मीनिंग बोलते हैं, क्यों ऐसा आपको सुनने को मिलता है कि राइटिंग सेम होनी चाहिए। सो, अगर फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना। तो गाइस देखिए, जो डीईसी की assignments होती है, जैसे मेरी जो ऑडियंस रहती है वो डीईसी की रहती है। डीईसी की assignment तीन, तीन assignment होती है, dece 1, dece 2 and dece 3। उसके तीन पार्ट होते हैं और तो तीन आपकी assignment होती है वो आपके स्टडी सेंटर सबमिट होती है। मान के चलो कि आपने अपनी जो assignment है वो प्रिपेयर कर ली है, इसमें जो राइटिंग का इशू ये होता है कि जो तीन आपकी assignment होती है वो आपकी एक साथ सबमिट होती है आपके स्टडी सेंटर। पहली बात ये है कि जो आपकी assignment है वो आपके रीजनिंग सेंटर नहीं जाएगी और ना ही वो यूनिवर्सिटी जाएगी, वो आपके स्टडी सेंटर सबमिट होगी। स्टडी सेंटर मैम कौन सा होता है, जब भी आपने फर्स्ट टाइम अपनी एडमिशन ली होगी, आपने 3500 जो अपनी पेमेंट कट की होगी, उस टाइम आपने टू सेंटर फिल किए होते हैं, एक होता है रीजनिंग सेंटर, एक होता है आपका स्टडी सेंटर। रीजनिंग सेंटर जो आपके लाइक डिटेल्स वगैरह जिसके पास होती है, स्टडी सेंटर जो आपने कॉलेज का नेम वगैरह फिल किया होता है, वहाँ भी आपकी assignment सबमिट होगी। और तीनों जो assignments की राइटिंग सेम होनी चाहिए ताकि जो आपकी एक साथ assignments जाए वो आपके एक ही टीचर के पास जाएगी जो आपकी assignment चेक करके आपके मार्क्स अपडेट करेगा। वो तीनों assignments की राइटिंग सेम होनी चाहिए। अभी बात करते हैं प्रोजेक्ट वर्क की। जो आपका प्रोजेक्ट वर्क होता है उसमें आपके तीन पार्ट होते हैं, पहला चरण, दूसरा चरण, तीसरा चरण। ये अगर इंग्लिश है तो फेज वन, फेज टू या फेज थ्री। वो आपकी जो तीन पार्ट हैं, प्रॉपर आपका पूरा एक प्रोजेक्ट बनता है जिसमें आपके तीन पार्ट्स होते हैं और वो आपका एक साथ यूनिवर्सिटी जाता है, वो आपका स्टडी सेंटर या फिर रीजनिंग सेंटर नहीं सबमिट होता, आपका यूनिवर्सिटी सबमिट होता है। इफ अगर आप हार्ड कॉपी सबमिट करते हो, अगर आप ऑनलाइन सबमिट करते हो तो आपका पीडीएफ रिकॉर्ड करके आपका पोर्टल पे सबमिट होता है। अभी इसका जो मेन इशू आपका ये है कि मैम फिर सबका जो एग्ज़ाम है या एग्ज़ाम की राइटिंग या फिर आपके प्रोजेक्ट या assignment की वो सेम होनी चाहिए। तो अगर हम कहीं से लाइक आपसे या फिर किसी अनदर कैंडिडेट से या अनदर प्लेटफॉर्म से हम हार्ड कॉपी बाय करते हैं तो वहाँ पे हमारा वो रिजेक्ट तो नहीं करेंगे because of writing.
तो यहाँ पे आपके समझने वाली बात ये है कि जो आपकी assignment आप कहीं से भी बाय करते हो हार्ड कॉपी, तो जो आपकी, जो भी आपको प्रोवाइड करेगा वो तीनों assignment ही आपको प्रोवाइड करेगा। आप किसी से वन असाइनमेंट्स क्या है मत लीजिए। लाइक अगर आपने पहली assignment रेडी कर ली, दूसरी assignment आपने रेडी कर ली और आप चाहते हो कि अभी मेरे पास टाइम नहीं है और जो तीसरा पार्ट मेरा पेंडिंग असाइनमेंट्स का वो मैं बाय कर लेता हूँ, तो ऐसा मत कीजिए। अगर आपको बाय करनी है तो तीनों assignment का एक ही राइटिंग में आप उसका पूरा सेट बाय कीजिए, उसको मेंटेन कीजिए। लाइक जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में बताया है कि आप अपनी फाइलें लगाओ, फर्स्ट पेज लगाओ, उसके बाद अपना आई कार्ड, क्वेश्चन पेपर, फिर आपकी assignment लगेगी, उसके अकॉर्डिंग रेडी करके फिर अपने स्टडी सेंटर सबमिट कर दीजिए। जो प्रोजेक्ट वर्क है, जो प्रोजेक्ट रहेगा उसकी जो तीन पार्ट रहेंगे वो तीनों पार्ट एक ही राइटिंग में होने चाहिए, क्योंकि जिस टीचर के पास भी आपका प्रोजेक्ट चेक होगा, मान के चलो जब आपने प्रोजेक्ट यूनिवर्सिटी सबमिट कर दिया अपना हार्ड कॉपी, जिस टीचर के पास जाएगा तो तीनों पार्ट आपके एक साथ ही होते हैं, एक ही फाइल में होते हैं, तो वो तीनों पार्ट्स की राइटिंग सेम होनी चाहिए। तो वो चीज़ अगर आप खुद लिखते हो, ठीक है, अगर आपने मान के चलो कहीं से पीडीएफ लिया है, आ, हमसे पीडीएफ लिया है या कहीं और से पीडीएफ लिया है एज अ सोल्यूशन के लिए, रिटर्न करने के लिए, उस पीडीएफ को देख के एक ही कैंडिडेट अगर आप लिखते हो या फिर किसी से लिखवाते हो तो उसे एक ही कैंडिडेट से आप पूरा प्रोजेक्ट रिटर्न करवाओ, उसमें राइटिंग का चेंजेस मत करवाना। तो वो चीज़ चीज़ है वो आपकी एक साथ जाएगी। और अभी तीसरा जो डाउट चलता है कि मैम एग्ज़ाम, मान के चलो किसी बच्चे ने पैकेज लिया, जैसे हम बताते हैं कि हम assignment की सॉल्व पीडीएफ देते हैं, प्रोजेक्ट वर्क की सॉल्व पीडीएफ देते हैं, assignment का हार्ड कॉपी प्रोवाइड करते हैं, प्रोजेक्ट वर्क का हार्ड कॉपी प्रोवाइड करते हैं। उसके बाद क्या करते हैं, मान के चलो किसी बच्चे ने पैकेज बाय किया कि मैम मुझे असाइनमेंट्स भी बनी बनाई चाहिए, मुझे प्रोजेक्ट वर्क भी बना बनाया चाहिए, जो बाकी की डिटेल्स रहती है वो मैं फुलफिल कर लूँगा, प्लीज़ आप मेरे एड्रेस पर डिलीवर कर दीजिए ताकि मैं अपना जो assignment है वो स्टडी सेंटर सबमिट कर दूँ, प्रोजेक्ट मैं यूनिवर्सिटी सबमिट कर दूँ और उसके बाद मैं एग्जाम दे दूँ। तो वहाँ पे क्या चीज़ आती है कि मैम हमने assignment और प्रोजेक्ट वर्क तो आपसे ले लिए, अभी एग्जाम हम अपनी राइटिंग में देंगे तो इसका क्या इशू आएगा? तो कोई दिक्कत नहीं आती, कोई प्रॉब्लम नहीं आती, क्योंकि देखो जो एग्ज़ाम होते हैं आपने अपना एग्जामिनेशन सेंटर फिल करना होता है, एग्जामिनेशन सेंटर जब फिल करते हो उसके बाद आपके एग्ज़ाम होते हैं, फिर उसके बाद जो एग्ज़ाम चेक होंगे फिर जाके आपके मार्क्स अपडेट होते हैं। तो जो assignment होती है वो तो आपकी पहले ही सबमिट हो जाती है, चेक होने के बाद उसके मार्क्स अपडेट होते हैं, उसके बाद आपके एग्जाम होते हैं, फिर वो चेक होके आपके मार्क्स अपडेट होते हैं। और जो प्रोजेक्ट वर्क की राइटिंग का इशू आता है तो प्रोजेक्ट आपका यूनिवर्सिटी ही चला जाता है, तो वहाँ पे कोई दिक्कत आएगी नहीं, क्योंकि वो यूनिवर्सिटी के टीचर्स चेक करेंगे, असाइनमेंट्स जो रहेगी वो स्टडी सेंटर के टीचर चेक करेंगे। समटाइम क्या होता है, आप अपना एग्जामिनेशन सेंटर भी चेंज कर देते हो, जो आपका एग्जामिनेशन सेंटर होगा वहाँ पर आपके एग्जाम वगैरह चेक होंगे, वो भी अलग टीचर चेक करेंगे, तो वहाँ पर कोई दिक्कत नहीं आती।
अभी एक चीज़ वो मीनिंग एक चीज़ और है कि बच्चे बोलते हैं कि मैम आप श्योरिटी कैसे लेती हो कि राइटिंग का कोई इशू नहीं आता। जैसे कि मैंने आपको लॉजिक बता दिया है कि तीनों assignment की राइटिंग सेम होनी चाहिए, प्रोजेक्ट वर्क के तीनों पार्ट्स की राइटिंग सेम होनी चाहिए। अगर आप किसी अलग कैंडिडेट से अलग अलग भी लिखवाते हो, assignment किसी और से लिखवाते हो, तीनों assignment एक ही कैंडिडेट से लिखवा ली और प्रोजेक्ट वर्क आपने किसी और कैंडिडेट से लिखवा लिया, पूरा प्रोजेक्ट वर्क किसी और से लिखा लिया, पेपर आप खुद करते हो, एग्जाम आप खुद देते हो, ठीक है, तो वहाँ पर भी आपका कोई दिक्कत नहीं आता। क्योंकि इफ़ मान के चलो एक परसेंट भी ऐसी कोई प्रॉब्लम होती तो हम पिछले चार साल से काम कर रहे हैं, तो हमारे कितने जो कैंडिडेट्स हैं, मान के चलो इतने सारे कैंडिडेट्स हैं जिनका रिजल्ट कंप्लीट हो चुका है, जिनके रिव्यूज़ बहुत ही अच्छे हैं, तो अगर हम मीनिंग राइटिंग का कोई इशू आता तो कहीं ना कहीं कोई तो कोई दिक्कत आती, हमें भी आती कि मैम आपने ये चीज़ प्रोवाइड की थी और हमारा राइटिंग की वजह से, मान के चलो IGNOU इतना सारा मेल्स करते हैं, इफ़ किसी का प्रोजेक्ट रिजेक्ट होता है तो वो प्रॉपर प्रोजेक्ट की मेल डालते हैं कि आपका प्रोजेक्ट फेल हो चुका है या फिर आपको रीसबमिट करना पड़ेगा, डी ड्राफ्ट के अकॉर्डिंग सबमिट करना पड़ेगा। assignments के रिगार्डिंग किसी बच्चे को कोई मेल नहीं आती कि आपकी राइटिंग के इशू की वजह से आपका assignment रिजेक्ट किया गया है, तो ऐसी कोई बात नहीं होती। बस ये है कि बच्चे बच्चों को सुन बच्चे सुनते हैं, मान के चलो किसी ने बोल दिया तो बच्चे के मन में डाउट आ जाता है, तो वहाँ पे उनको कंफ्यूज क्रिएट हो जाती है कि मैम अभी हम क्या करें, राइटिंग का ये इशू आता है। तो ऐसा कुछ नहीं है, बस सिंपल सी बात है कि आप जो अपनी assignments है वो एक राइटिंग में करना, प्रोजेक्ट अपना एक राइटिंग में करना, एग्जाम तो आप खुद दोगे, मीनिंग दोगे। तो देखिए मैंने आपका सभी जो कंफ्यूज है वो क्लियर किया है, जितनी आपकी टेंशन थी वो क्लियर करने की कोशिश की है कि राइटिंग का कोई भी इश्यू नहीं आता। फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट करके बता सकते हो। और अगर आपने अपना प्रोजेक्ट वर्क रेडी नहीं किया, क्योंकि जो DEC के प्रोजेक्ट है अभी अप्रैल मंथ में सबमिट होने स्टार्ट हो जाएंगे, अगर आप प्रोजेक्ट का पीडीएफ लेना चाहते हो या फिर बना बनाया हार्ड कॉपी प्रोजेक्ट लेना चाहते हो या फिर प्रोजेक्ट की राइटिंग कोई भी आपकी आपको टेंशन है या कोई भी आपको दिक्कत आ रही है, तो आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करके अपनी प्रॉब्लम शेयर कर सकते हो और उसका सोल्यूशन ले सकते हो। अगर फर्स्ट टाइम आए हो चैनल को सब्सक्राइब करके, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ शेयर करना, ग्रुप्स में शेयर करना। Okay guys, bye bye.